हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और स्वागत है आपका इस सीरीज के अगले पार्ट के अंदर। आज हम बात करेंगे Content Frameworks की, मतलब आप किस किस टाइप का कंटेंट बना सकते हो। और मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊंगा जिसके बारे में शायद कोई बात नहीं करता, क्योंकि वो एक तरीका नहीं है कंटेंट बनाने का। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग के अंदर कि आपको अगर अपना कोई कंटेंट बनाना है तो आपको उसके अंदर एक यूनिकनेस ढूंढनी है। तो एक यूनिकनेस ढूंढने का एक तरीका बता रहा हूं आपको। आप पूरे पूरे सेटअप को ही चेंज कर सकते हो। आज तक जो भी मोनोटोन के अंदर कंटेंट बना रहे हैं आप उसको चेंज कर सकते हो। आज के टाइम पे जितने भी एजुकेशनल कंटेंट होते हैं वो सारे के सारे इसी तरीके के सेटअप पे बनते हैं। कोई ग्रीन स्क्रीन बना लेते हैं, कोई किसी बैकग्राउंड के अंदर रख लेते हैं, पर एक ही जगह पे खड़े होकर कंटेंट बनाते हैं। व्लॉग वाले क्या करते हैं, वो अपने आप को हाथ से शूट करते हैं, वो चलते रहते हैं, वो लोगों से बातें करते रहते हैं, वो जोक वोक मारते रहते हैं। इंटरव्यू सीरीज के अंदर क्या होता है, दो बंदे सामने सामने बैठ जाते हैं, एक साइड पे एक कैमरा लगा होता है, वो इससे क्वेश्चन पूछ रहा होता है, इस तरीके से चल रहा होता है। कई लोग इवेंट्स करते हैं तो अपने इवेंट की वीडियो शूट करके डाल देते हैं, जैसे मैंने भी डाली है कई बार। पर ये एक स्टैंडर्ड है जो कि सबके सब कर रहे हैं। आप उस मोनोटोन को तोड़ सकते हो अगर आप तोड़ना चाहो तो। मैं अपनी बात करके चलता हूं। मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने बताया था कि किस तरीके से Fake Guru Culture बढ़ रहा है आज के टाइम पे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आई बटन के अंदर कह रहा हूं मैं, जाके उसको देखो। आप देखोगे उसके स्टार्टिंग के अंदर मैंने एक स्किट डाली है, एक छोटा सा ह्यूमर डाला है, वीडियो की शुरुआत ही वहीं से हो रही है।
कहते हैं जिंदगी हसीन और लंबी होनी चाहिए। आज मेरे लिए पानी पैसे की तरह है। आलीशान घर में रहना, प्राइवेट जेट्स में घूमना, इटली से अपने कपड़े प्रेस कराना। अब आप सोचेंगे कि ऐसा लाइफस्टाइल मैंने कैसे हासिल किया, और वो भी इतनी कम उम्र में। फिक्र ना करिए, मैं आपको ये सब कुछ सिखाऊंगा अगले छः महीने के अंदर। अभी मेरा प्रोग्राम ज्वाइन करें, एक करोड़ बनाने का फॉर्म।
मैंने एक कॉमेडी वाले कंटेंट को एक नॉर्मल वीडियो से लिंक कर दिया। अभी के टाइम पे मैं जो कंटेंट बना रहा हूं वो एक स्टूडियो सेट पे बना रहा हूं। फ्यूचर के अंदर मैं प्लान कर रहा हूं कि मैं थोड़ा आउटडोर कंटेंट बनाने की कोशिश करूं, जहाँ पे मैं मूव करता रहूं, मैं चलता रहूं, मैं कभी जॉगिंग पे जा रहा हूं, पीछे कैमरा लेके कोई मेरे भाग रहा है। ऑल्दो मुझे उसके लिए टीम चाहिए सिर्फ यूट्यूब, यूट्यूब के लिए। अभी मेरे पास कोई ऐसे यूट्यूब के लिए टीम नहीं है, पर मैं एक टाइप का कंटेंट फ्यूचर के अंदर प्लान कर रहा हूं कि जहां पे मैं आउटडोर ज्यादा से ज्यादा रहूं, बाहर घूम रहा हूं, गाड़ी चला रहा हूं, पीछे बैठा हूं, लैपटॉप पे काम कर रहा हूं, एडिटिंग करते करते मैं आपसे कोई वीडियो बना रहा हूं। इस टाइप का कंटेंट वो पूरी पूरी टोन ही तोड़ देगा अभी तक जिस तरीके का कंटेंट बन रहा था। तो आपके लिए भी मैं एडवाइस दे रहा हूं कि आप इस टाइप का कंटेंट बना सकते हो। मैं आपको टाइप ऑफ कंटेंट दिखा देता हूं साइड में लिस्ट पे, मैंने गूगल से निकाल रखे हैं, ठीक है। मेरे को जितना दिखा मैंने उतनी सारे कोई लिस्ट बना ली। तो ये सारे टाइप ऑफ कंटेंट है जो कि इंटरनेट के अंदर चल रहे हैं, जहाँ पे इवेंट हो रहे हैं, इंटरव्यू हो रहा है, फलाना ढमकाना हो रहा है, इस टाइप के कंटेंट चल रहे हैं। पर मैं आपको सजेशन दे रहा हूं कि आप अगर हो सके तो इनका हाइब्रिड यूज करो। और ये आइडिया देने का रीजन ये है कि आपने जो निश सिलेक्ट करी है, आप इस निश के ऊपर इस टाइप का कोई भी कंटेंट बना सकते हो। आपने अगर digital marketing निश चुनी है तो आप digital marketing पे इंटरव्यू सीरीज कर सकते हो, आप व्लॉगिंग कर सकते हो, आप अलग अलग business के ऊपर जा सकते हो, कोई ढाबों के ऊपर जा सकते हो और उनसे पूछ सकते हो कि आपकी मार्केटिंग किस तरीके से चल रही है, आप किस तरीके से अपनी मार्केटिंग को ग्रो कर सकते हो, और आप वहीं पे बैठ के उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी उनको बता सकते हो और उसको वीडियो को फ्री करके दे सकते हो। एक टिप दे रहा हूं एक डिजिटल मार्केटर के लिए, अगर आप ऐसा कंटेंट बनाना चाहते हो। ऐसा कंटेंट एग्जिस्ट नहीं करता आज के टाइम पे, पर ऐसा कंटेंट आप बना सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको एक असाइनमेंट दे रहा हूँ, आपने निश चुन ली है, आपने अपना टॉपिक चुन लिया है, टॉपिक्स चुन लिए है। अब आपको देखना है कि आपको किस टाइप का कंटेंट बनाना है। क्या आप उसको कॉमेडी के अंदर समझाना चाहते हो या फिर आप उसको एक इंटरव्यू टाइप में समझाना चाहते हो। आपस में वन ऑन वन इंटरव्यू भी कर सकते हो। आप अपने आप से खुद का इंटरव्यू ले रहे हो, एक अपने आप से क्वेश्चन पूछ रहे हो, अपने आप से आंसर दे रहे हो। आप इस टाइप का भी कंटेंट बना सकते हो। अगेन इस टाइप का कंटेंट एडिटिंग में थोड़ी सी ज्यादा मेहनत लगेगी, पर ऐसा कंटेंट शायद ही कोई बना रहा है। ये मैं एजुकेशनल कैटेगरी की बात करके चल रहा हूँ। अगर आप स्किट वगैरह बनाते हो तो एक ही तरीके से नॉर्मली बनती है, आउटडोर ही बनती है, अलग अलग कैमरा मूवमेंट्स होती है। जिस तरीके से आप देखते हुए आ रहे हो उसके अंदर आप मोनोटोन तोड़ने के लिए शायद ही कुछ कर पाओगे, या फिर अगर आप कुछ करते हो तो कुछ क्रिएटिवली सोचो कि आप कैसे कर सकते हो, क्योंकि मैं उस टाइप का कंटेंट नहीं बनाता तो मैं एक राइट बंदा नहीं हूं आपको कुछ क्रिएटिव आइडियाज देने के लिए। आप खुद बनाओगे, आपके पास खुद ही क्रिएटिव आइडियाज आते चले जाएंगे अलग अलग निश के लिए। मैं सिर्फ एजुकेशनल निश का आपको इसको बेटर बता पा रहा हूं क्योंकि मैं एजुकेशनल कंटेंट क्रिएट करता हूं। तो अब आ जाते हैं वीडियो के स्ट्रक्चर के ऊपर, किस तरीके से हमको अपना कंटेंट स्ट्रक्चर करना है। स्ट्रक्चर का मतलब स्टार्टिंग में आपको हाईलाइट डालनी है, जो कि सबके सब लोग डालते हैं। हाईलाइट के अंदर क्या होता है, जो आपकी वीडियो के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना, आपने वो स्टार्टिंग के अंदर डाल दी ताकि लोगों को पता लगे इस वीडियो के अंदर ये होने वाला है और आप उस टाइप का कंटेंट बनाओ। आप मेरे Sahil Khanna वाले चैनल के ऊपर जाके देखो, मैं लगभग जितनी वीडियोस बनाता हूं सबके अंदर स्टार्टिंग में हाईलाइट डालता हूं। बहुत सारे इंटरव्यू वाले देखे होंगे, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स देखे होंगे, वो स्टार्टिंग के अंदर एक छोटी सी हाईलाइट डालते हैं कि आगे आपको कंटेंट में क्या देखने को मिलेगा। कई लोग अपने खुद ही बता देते हैं इस वीडियो में इस चीज के बारे में बात करेंगे, वो भी एक हाईलाइट ही है। और यहाँ पे मेरा पर्सनली मानना है कि हाईलाइट ज्यादा बड़ी नहीं करनी है। ज्यादा बड़ी मतलब कई ऐसे यूट्यूबर कंटेंट क्रिएटर्स देखे हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ मिनट बस टॉपिक के ऊपर बोलते रहते हैं, पर टॉपिक शुरू नहीं होता, कुछ इनपुट नहीं देते हैं। तो अगर आप एनालिटिक्स के अंदर जाओगे तो आपको ऑडियंस रिटेंशन रिपोर्ट मिलती है, वहां पे आपको पता लगेगा कि आपकी ऑडियंस कहां कहां पे भाग रही है। तो वहां से आपको बहुत ही बेटर आइडिया मिलता है कि यार मेरे को ये चीजें नहीं करनी चाहिए। स्टार्टिंग के अंदर जब मैंने कंटेंट बनाना शुरू किया तो मैं ये चीजें बहुत ज्यादा करता था। मैंने अपनी रिटेंशन रिपोर्ट देखी, ऑडियंस भाग रही थी, तो मेरे को पता लग गया मुझे इस टाइप का कंटेंट नहीं बनाना है, मुझे ये चीजें करनी है। मैं business न्यूज की बात करके चलूँ तो मैं सीधा करता हूँ, हेलो दोस्तों मेरा नाम है Sahil Khanna, आज की business शुरू करते हैं। सीधा न्यूज शुरू करता हूँ, कोई बकवास नहीं करता, कोई बेली बातें नहीं करता, ठीक है। तो ये मेरे लिए चल रहा है और मेरे को एनालिटिकल जो रिपोर्ट है वो दिखा रही है। इसी चक्कर में मेरे व्यूज, वॉच टाइम सब कुछ ज्यादा अच्छा आ रहा है उस पूरी पूरी सीरीज के अंदर। उसके बाद आएगा Intro. Intro के अंदर आप अपने बारे में बताओगे। अब कई लोग हाईलाइट स्किप करके सीधा बोलते हैं, जैसे मैंने business न्यूज में किया, हेलो दोस्तों मेरा नाम है Sahil Khanna, आज की business न्यूज शुरू करते हैं। तो ये Intro हो गया। कई लोग करते हैं स्टार्टिंग के अंदर, कितना अच्छा होता अगर आप ऐसा कर पाते, कितना अच्छा होता ऐसा कर पाते। मैं एक अपनी वाहियात वीडियो आपको दिखाता हूँ।
कितना अच्छा होता अगर हम सामने वाले का दिमाग समझ पाते, हम समझ पाते कि वो क्या सोच रहा है।
आज का हमारा टॉपिक इसी के ऊपर है कि Face Reading से हम सामने वाले का दिमाग कैसे पढ़ सकते हैं। हर एक इंसान के अपने अपने स्पेसिफिक फीचर्स होते हैं जो कि उसका फेस बताता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sahil Khanna, आप देख रहे हैं intellectual indies और आज हम Face Reading के बारे में बात करेंगे।
ये वाली वीडियो मैंने अपने youtube channel से अनलिस्ट कर रखी है इस टाइम पे, क्योंकि वो मेरे को नहीं अच्छा कंटेंट लगता, उस टाइम पे सिर्फ बनाने के लिए बनाया था। इस टाइम पे उसके शायद 1.5 1.6 मिलियन व्यूज थे और मैंने पूरा पूरा उस वीडियो को अनलिस्ट करके अपने चैनल से हटा दिया, क्योंकि मैं नहीं दिखाना चाहता अपनी ऑडियंस को कि मैंने ऐसा कंटेंट भी बनाया था। पर अगर आप देखोगे स्टार्टिंग के अंदर जो उसका चीज़ है ना, वो बहुत ही अच्छे तरीके से लोगों को बांध रही है कि आपको वीडियो में क्या मिलने वाला है, वो हाईलाइट थी। फिर उसके बाद मैंने अपनी Intro डाली, मेरा नाम है Sahil Khanna, आज हम ये बात करेंगे। उसके बाद मैंने अपना टॉपिक शुरू किया कि मैं क्या बताने वाला हूँ, कंटेंट। कंटेंट तो मैं मान के चल रहा हूँ कंटेंट आप अच्छा बना रहे हो। फिर उसके बाद आपको क्लोजिंग करनी है, क्लोजिंग के अंदर आपको अपना एक सिग्नेचर स्टेप बनाना है। जैसे मैं अपना करता हूँ, ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ मजा आया होगा, लाइक कर देना, शेयर कर देना। ये जो मैं बोलता हूँ ना बाय गुड नाइट वगैरह, ये मेरा सिग्नेचर स्टेप है। अगर आप कहीं पे भी सुनोगे तो आपको पता लग जाएगा ये भाई मेरा स्टेप है। जैसे कि गुरुजी की बात करके चलते हैं, टेक्निकल गुरुजी, चलिए शुरू करते हैं, ये उनका एंट्री का सिग्नेचर स्टेप है। जब भी उनका कंटेंट शुरू होने वाला होगा वो पहले बोलेंगे चलिए शुरू करते हैं, तब उनका कंटेंट सेक्शन शुरू होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, लोगों को एक हैबिट बन जाती है कि भाई ये कंटेंट इस तरीके का होता है, यहाँ पे ये वाली चीजें होती है। अब मैं आपको क्लोजिंग की बात बता के चलता हूँ। क्लोजिंग के अंदर लोग नॉर्मल क्लोजिंग करते हैं। मैंने अभी रिसेंटली एक चीज टेस्ट कर रहा हूँ जहाँ पे मैं अपनी क्लोज करने के बाद जब वीडियो खत्म हो जाती है उसके बाद में अपनी ऑडियंस से बात करता हूँ business न्यूज के अंदर कि मेरी लाइफ में क्या चल रहा है, मेरे स्टार्टअप्स के अंदर क्या चल रहा है, या फिर कभी ब्लूपर डाल देता हूँ, कभी कुछ डाल देता हूँ। तो मैंने देखा मेरा लास्ट का भी रिटेंशन ग्राफ बढ़ा, लोग वीडियो खत्म होने के बाद भी एंड तक रुकते हैं और लोगों को मजा आता है। तो ये मैं ऑडियंस के साथ नई नई चीजें टेस्ट करता रहता हूं। मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपको एक अच्छा कंटेंट क्रिएटर बनना है तो आपको नई नई चीजें टेस्ट करते रहना चाहिए अपनी ऑडियंस के साथ में। तो जो क्लोजिंग है ना वो छोटी रखना, और जैसे मैंने अभी कुछ क्रिएटिवली सोचा है ना, अपनी क्लोजिंग के अंदर कुछ ना कुछ क्रिएटिवली सोचना ताकि आपकी ऑडियंस एंड तक रुके। वरना नॉर्मली क्या होता है, एकदम डिप आता है जैसे ही आपका क्लोजिंग शुरू होती है उस टाइम। अगर आप चाहो तो आप Intro को भी हटा सकते हो, मतलब ना हाईलाइट दिया आपने ना Intro दिया, सीधा कंटेंट शुरू कर दिया। आज हम बात करेंगे इस चीज के बारे में, ये चीज होती कैसे है, सबसे पहला पार्ट आता है ये, दूसरा ये, ये, और क्लोजिंग भी अगर आप चाहो तो उसको भी एलिमिनेट कर सकते हो, सीधा कंटेंट दिया खत्म कर दिया। पर यहां पे आपकी ऑडियंस से आपका कनेक्शन नहीं बनेगा। तो YouTube के अंदर अगर आपको लोग सब्सक्राइब करते हैं, अगर आपका केपीआई सब्सक्रिप्शन है कि आप चाहते हो कि आपकी ऑडियंस आप तक लंबे ड्यूरेशन तक रहे, अगर आप उस गोल के ऊपर हो तो आपको कनेक्शन बनाना है। कनेक्शन बनाने के लिए आपको स्टोरीज डालनी है अपने कंटेंट के अंदर जो कि सामने वाला रिलेट कर सके। जैसे मैं इस वीडियोस की बात करके चलूं तो यहाँ पे बताता हूं कि मैंने इस साथ टाइम पे ये किया था, मेरे साथ ऐसा हुआ था, मेरे साथ ऐसा चल रहा था। तो यहाँ पे क्या होता है, ऑडियंस का कनेक्शन बनता है, वो रिलेट कर पाती है, इसके साथ ऐसा हुआ था, मेरे साथ भी शायद ऐसा हो सकता है, या फिर किसी के साथ ऐसा हो रहा होगा तो कहेंगे हाँ यार मेरे साथ भी ऐसा कुछ चल रहा है। एक और कंटेंट स्ट्रक्चर के अंदर टिप देना चाहूंगा कॉल टू एक्शन की। कॉल टू एक्शन का मतलब ये बार बार मत पेलना, सब्सक्राइब कर लो मुझे। आगे वीडियो करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूंगा कि सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन की घंटी दबा दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, ये कर दो, वो कर दो। देखो सिंपल सी बात, सब्सक्राइब लोग तब करते हैं जब उनको आपका कंटेंट अच्छा लगता है और वो ऑटोमेटिकली कर लेते हैं। अगर उन्होंने आपको नहीं देखा होता ना तो आपको अपने आप सब्सक्राइब कर लेते हैं। मैं अपने चैनल के अंदर दिखाता हूँ, मेरे को बहुत सारी ऐसी ऑडियंस है जो कि मेरे को सब्सक्राइब करके बैठी है और मेरा कंटेंट देखती है। मतलब मेरे सब्सक्राइबर ही मेरा कंटेंट देखते हैं और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है मेरे लिए। और अगर आप देखोगे तो मैं सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर नहीं करता, मेरी क्लोजिंग के अंदर ही है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि स्टार्टिंग से बनी हुई है, ठीक है। और मैंने ऐसा देखा, लाइक के लिए आपको कॉल टू एक्शन देना चाहिए। अगर आप बोलोगे लाइक कर दो तो लोग लाइक करते हैं, अगर आप नहीं बोलते ना प्लीज लाइक कर दो, ये कर दो, वो कर दो, और एंड में बोलते हो क्लोजिंग के टाइम पे भी, तो कई बार लोग वहां तक कम हो जाते हैं, बहुत सारी ऑडियंस एंड तक नहीं टिकती, तो आपको लाइक्स कम मिलेंगे। मैंने कई बार देखा है जब मैंने वीडियो शुरू होने से पहले बोल दिया ना यार आज की वीडियो में लाइक कर दो, सबसे पहले लाइक कर दो, इतने लाइक का टारगेट रखते हैं, ये करते हैं। ऑल दो ये गलत चीज है, अगर किसी को आपका कंटेंट पसंद नहीं आएगा आगे तो आप उसको पहले से ही लाइक करने के लिए कह रहे हो, ये लॉजिकली गलत है। पर कैरी मिनाटी की बात करके चले तो वो सीधा बोलता है आज की वीडियो का टारगेट का लाइक का इतना रखते हैं, इसका टारगेट का ये रखते हैं, इसका वीडियो का टारगेट ये रखते हैं, और देखोगे आप लाइक्स आते हैं। तो अगर आप टारगेट वगैरह चीजें स्टार्टिंग में डालते हो ना तो बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है, और लाइक की वजह से engagement बढ़ती है, engagement की वजह से आपके व्यूज बढ़ते हैं। ऑल्दो मैं कभी नहीं करता इन ज़्यादा चीज़ों को, ऑल्दो मैं कई बार कोशिश करता हूँ या मेरा मन करता है ऐसा करने का, पर मैं भूल जाता हूँ क्योंकि मेरी आदत नहीं थी हमेशा से ऐसा करने की। ऑल्दो मैं कोशिश करूंगा ये चीज़ करने की, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आप स्टार्ट कर रहे हो या फिर आप अर्ली स्टेज के अंदर हो तो आप कॉल टू एक्शन को स्टार्टिंग्स में डालना शुरू करो कि लाइक कर दो, लाइक कर दो वगैरह वगैरह। बार बार मत करना लाइक कर दो। मैंने बोलना, सामने दिखाना कि सामने अगर आप देखोगे इस वीडियो के अंदर भी कई बार आया होगा लाइक द वीडियो, पर आपने शायद उसको देख के लाइक किया होगा, शायद नहीं किया होगा, पर अगर आप यहां तक देख रहे हो तो आपने 100% लाइक किया होगा कि भाई लाइक कर देता हूं, उस बंदे ने बोल दिया लाइक करने के लिए, इसलिए मैं लाइक कर देता हूं। तो ये वाली चीज हमको देखनी है, जब हम बोलते हैं ना तभी ट्रिगर होता है, और मैंने टेस्ट करके देख रखा है। तो अब आपका अगला असाइनमेंट क्या है? अब आपने टॉपिक सिलेक्ट कर लिया था, अब आपने समझ लिया कि किस टाइम का Content Framework आपके लिए काम करेगा, कि आप हाइब्रिड यूज करना चाहते हो, आप दो का मिक्सचर ही करना चाहते हो, या फिर एक ही टाइप का कंटेंट बनाना चाहते हो। उसके बाद आपको अपना स्ट्रक्चर डिफाइन करना है कि मैं किस टाइप का स्ट्रक्चर बनाऊंगा, कहां पे मैं कॉल टू एक्शन डालूंगा, और आपको अपना एंड का सिग्नेचर मूव जरूर रखना है। आप डांस कर सकते हो, आप ये ऐसे कुछ भी कर सकते हो, मैं रोक नहीं रहा, कुछ भी ऐसा करना है जो आपको यूनिक बनाए बाकी सबसे। आप चाहो तो स्टार्टिंग के अंदर भी, Intro के अंदर भी अपना कोई सिग्नेचर मूव डाल सकते हो, जैसे टेक्निकल गुरुजी डालते हैं, ठीक है। तो आपको वो सारा का सारा नोट डाउन करना है और बैठ के रिसर्च करनी है, सोचना है कि मैं कैसे अपने आप को अलग बना सकता हूँ। ये जो फैक्टर्स है ना, यही आपको अलग बनाने के लिए मदद करने वाले हैं। तो इसी के साथ में आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूं मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।